Friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए एक नए तरीके से बैंगन के भरते की recipe लेकर आऊँगी। सभी बनाते हैं घर में, सभी का अपना अपना तरीका होता है, पर ये जो तरीका आज हमने शेयर किया है ना, ये ना आपने देखा होगा ना बनाया होगा, ना ही इस तरीके से इसको खाया होगा। आटे के साथ में खाओ, रोटी के साथ में खाओ, चाहे चावल के साथ में, टेस्ट बहुत पसंद आने वाला है। और जो मसाले हैं ना, जो अपने घर में किचन में रेगुलर सब्ज़ी बनाने में यूज़ करते हैं ना, वही मसाले हैं। ना अनियन है ना गार्लिक है। ज़रूर करना और लाइक और शेयर करना मत भूलना। बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको चाहिए एक बैंगन। तो मैंने एक बड़ा बैंगन लिया है, एक शिमला मिर्च ली है और यहाँ पर आपको चाहिए दो टमाटर और आधा कप मैंने ये फ्रोज़न मटर ली है। पहले से पानी में भिगो दी थी, इससे क्या होता है आराम से बन जाती है, तो आपको अलग से बॉईल करने की इसको ज़रूरत नहीं होती है। और दो हरी मिर्च यहाँ पर हम लेंगे। आपको लगेगा बैंगन के भरते में शिमला मिर्च और मटर बना कर तो देखिए बहुत अच्छा बनता है। सबसे पहले बैंगन को हमने वॉश तो कर ही लिया था, अब आपको इसे इस तरीके से कट कर लेना है। अभी बीच में से कट करेंगे क्योंकि ये बड़ा है। यदि मीडियम साइज़ के बैंगन रहते हैं ना तो फिर आप दो भी ले सकते हो। और आप इसको चेक भी कर सकते हैं अच्छे से, ये ख़राब तो नहीं है बट ये ठीक है। और आपको इसे इस तरीके से एक कट और करना है। आप देखेंगे ऊपर से हमने इसको कट नहीं किया था, इससे क्या होता है ये इजीली रहता है पलटने में। तो थोड़ा सा कुछ था तो मैंने हटा दिया, बैंगन ठीक है। बैंगन कट करने के बाद में तुरंत ही आपको यहाँ पर ये पैन लेना है और पैन में आपको डालना है Oil. तो यहाँ पर आपको चाहिए दो चम्मच Oil और Oil जब थोड़ा सा गर्म हो जाएगा को कर देना मीडियम टू लो। और यहाँ पर ये बैंगन को आप इस तरीके से लगाते जाना। बैंगन Oil एब्जॉर्ब करता है तो थोड़ा सा ऐसे कर देना ताकि जो Oil है वो अच्छे से लग जाए इसके ऊपर। थोड़ी देर में आप इसको इस तरीके से पलट देना, फ्लेम को मीडियम टू लो ही रखना। तो यहाँ पर बीच-बीच में हम इसको भी पलट देंगे। बैंगन जल्दी हो जाए और अच्छे से पक जाए उसके लिए आपको इसे ढककर पकाना है। ढककर पकाने से क्या होता है, ये अंदर तक अच्छे से पक जाता है, वरना बाहर से हो जाता है और अंदर से कच्चा रह जाता है। ये पकता भी जल्दी है। तो हम इसे थोड़ी देर बाद चेक करेंगे। तो ये दिखने से ही पता चल रहा है कि हो गया है। देखिए हो तो गया है। अब आपको इसे इसमें भूनना है। आप बैंगन को बीच-बीच में इस तरीके से पलटते रहें, सभी साइड से अच्छे से गोल्डन कलर इसका आ जाना चाहिए। अब आपको इसके लेकिन ढककर नहीं पकाना है। इसी तरीके से बीच-बीच में आप इसे पलटते रहना। जितना अच्छे से इसके ऊपर ब्राउन स्पॉट आते हैं ना, उतना ही अच्छे से भुनकर तैयार होता है। तो यहाँ पर ये तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं सभी साइड से इसका अच्छा कलर आ गया है। पैन में Oil भी नहीं बचा है। दो चम्मच Oil में ये बैंगन अच्छे से भुनकर तैयार हो जाता है।
हमने एक बड़ा बैंगन लिया है, बट इससे भी पाँच से छः लोगों के लिए भरता बनकर आराम से तैयार हो जाता है। तो यहाँ पर ये अच्छे से हो गए हैं ना, तो अब इसको हम निकाल लेंगे। गैस को हमने बंद कर दिया है और कुछ सेकंड के लिए आप इसको ठंडा होने देना। अब यहाँ पर हम इसको कट करके तैयार कर लेते हैं। तो टमाटर की साइड को हम थोड़ा सा हटा देते हैं और इसे इस तरीके से, आपको एकदम बारीक कट भी नहीं करना है, बट रफली कट मत करना। टमाटर आपको लेने कट करके ही हैं, क्योंकि टमाटर को हम इसमें बिल्कुल मैश नहीं करेंगे भरते के साथ में, टमाटर दिखना चाहिए इतना हम इसको रखेंगे। तो यहाँ पर हम दोनों ही टमाटर को इस तरीके से कट करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर ये तैयार हो गया है। शिमला मिर्च ले लेते हैं। शिमला मिर्च को इस तरीके से आप कट कर लेना बीच में से, और इसका जो बीज वाला पोर्शन होता है ना, वो आपको हटाना है। और फिर हम इसको अंदर से भी इस तरीके से क्लीन कर लेते हैं। यहाँ पर बीज हमने इसके अच्छे से निकाल दिए हैं। दूसरा भी ऐसे ही तैयार कर लेते हैं और सिंपली इसको हम कट कर लेते हैं। तो शिमला मिर्च को भी आपको एकदम बारीक पीसेस में कट नहीं करना चाहिए, शिमला मिर्च भी इसमें दिखना चाहिए। तो यहाँ पर इस तरीके से करने के बाद में आपको जो भी पीसेस बड़े लगते हैं ना, उसे बीच में से ऐसे कट कर देना। तो इतने बड़े बड़े पीसेस में हमने कर लिया है। ये जो हरी मिर्च हमने ली है वो कट कर लेते हैं। यदि आपको दो हरी मिर्च ज़्यादा लगती हैं तो फिर आप एक भी ले सकते हैं। मटर हो गए, सब तैयार है। अब इसको भी हम पील करके तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर नाइफ़ की हेल्प से आप इजीली कर सकते हैं। और ये इस तरीके से करेंगे ना, इसका जो छिलका है ना वो आराम से हट जाता है। तो यहाँ पर आप प्लेन नाइफ़ लें, जिगजैग वाला लोगे ना तो वो अच्छे से नहीं पील करता है, ये आराम से कर देता है। जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाता है ना, तो आप इसे हाथ से भी आराम से हटा सकते हो। तो यहाँ पर ये तैयार हो गया है। अब इसके इस पोर्शन को हम इस तरीके से कट करके अलग कर देते हैं। तो बाकी जो बैंगन है वो सभी हम इस तरीके से तैयार कर लेंगे। और आप चाहें तो नाइफ़ की हेल्प से या फिर आपके पास में पटेटो या भाजी मशर है उससे भी आप बैंगन को अच्छे से मैश कर लेना। तो ये आप पहले से कर लेना, इससे क्या होता है बाद में आपको करने की ज़रूरत नहीं रहती और आपको ये अलग से ही करना पड़ता है। तो बैंगन को हम अच्छे से मैश करके तैयार कर लेते हैं। तो ये हो गया है। और अब यहाँ पर पैन लिया हमने, सेम पैन में आपको लेना है Oil. तो यहाँ पर आपको लेना है दो बड़े चम्मच Oil और जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें आपको डालना है आधा चम्मच जीरा और से चार पिंच Hing आपको लेनी है, एक दालचीनी की स्टिक आपको लेनी है, एक Tej patta आपको लेना है और इन चीज़ों को मिलाकर आपको हल्का सा भूनना है। दालचीनी थोड़ी ही लेना क्योंकि इसका फ्लेवर काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है। और यहाँ पर ये भूनकर तैयार हो गया है। इसमें हम डाल देंगे हरी मिर्च और ये जो शिमला मिर्च हमने कट करके रखी है वो भी इसमें डाल देते हैं।
को रखना मीडियम टू लो और जो मटर है वो भी डाल देते हैं और इन चीज़ों को मिलाकर आपको तीन से चार मिनट तक भूनना है। इससे क्या होता है, इसका जो मॉइस्चर होता है ना वो ड्राई हो जाता है और मटर भी पक जाती है। सब्जियों को हम ओवर कुक नहीं करेंगे, सब्जियाँ इस चीज़ में अच्छे से दिखनी चाहिए, कच्ची भी नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर ये भुनकर तैयार हो गई है। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच Haldi Powder और आपको डालने हैं टमाटर जो हमने कट करके रखे हैं। और आप इन चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना। अब देखिए इसको पकाना जल्दी है ना, तो इसमें हम डालेंगे नमक। तो नमक हम सब्ज़ी के हिसाब से ही डाल रहे हैं, बाद में हम नहीं डालेंगे। और इससे क्या होगा, टमाटर अच्छे से पक जाएंगे, शिमला मिर्च मटर भी और अच्छे से हो जाएंगे और सब्ज़ी दिखनी भी चाहिए। तो हम इसे ढककर पकाएंगे लो फ्लेम पर और फिर हम इसको चेक करेंगे। जो पानी रहता है ना वो भी अच्छे से ड्राई हो गया है, सब्जियां अच्छे से पककर तैयार हो गई हैं। सब्जियों को इस तरीके से पकाना कि सब्जियां इस तरीके से थोड़ा सा खिला खिला दिखे और कच्ची नहीं होनी चाहिए बिल्कुल भी। तो यहाँ पर हो गई है। अब जो हमने बैंगन को मैश करके रखा है वो डाल देते हैं, हल्का सा मिला लेते हैं इसे। और फ्लेम को आप अभी मीडियम टू लो रखना। इसमें हम ड्राई मसाले ऐड करेंगे। तो मसालों में आधा चम्मच Dhaniya Powder और आधा चम्मच इसमें जाएगा Aamchoor Powder और, और आप जो रेगुलर में लाल मिर्च पाउडर यूज़ करते हैं खाने में वो आप ले लेना आधा चम्मच। और इसमें जाएगा आधा चम्मच Garam Masala और थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर एक चौथाई चम्मच, थोड़ा सा भुना हुआ Jeera Powder एक चौथाई चम्मच, थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर यानी आधा चम्मच। इससे क्या होगा, कलर अच्छा आता है, तीखा ये ऐसे नहीं होता है, वरना आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। अब इन चीज़ों को आप अच्छे से मिला लेना। देखिए मिक्स तो हमने कर लिया है, अब सारे ड्राई मसाले हैं तो ये इस तरीके से मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेते हैं और ये थिक हो जाता है। बट अब ये भुने नहीं हैं तो हमें अब इसको अच्छे से भूनना है। यदि आप इस तरीके से इसको भूनोगे ना तो ये और ड्राई हो जाएगा। तो इसको बैलेंस करने के लिए और इसको भूनने के लिए आपको इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है। तो यहाँ पर आपको चाहिए कम से कम पाँच से छः चम्मच पानी, नॉर्मल पानी आपको लेना है। पानी और भरते हुए ये अच्छे से मैश कर देना और फिर आपको इसको भुनने देना है। इससे क्या होता है, ये जो भरता है ना ये अच्छे से भुनकर तैयार हो जाता है, मसाले का टेस्ट और अच्छा आता है, वो कच्चेपन वाला टेस्ट नहीं आएगा। फ्लेम पर कम से कम 10 मिनट तक ढककर आप इसको पकाना। पानी कम रहता है तो हल्का सा आप अभी डाल सकते हैं, बाद में नहीं डालना। तो फ्लेम को कर देते हैं लो और 8 से 10 मिनट बाद चेक करेंगे। तो यहाँ ये देखेंगे आप सरफेस पर आपको Oil दिख रहा है ना, यानी कि जो पानी हमने इसमें डाला था ना वो बिल्कुल अच्छे से ड्राई हो गया है, मसाले अच्छे से भुन गए हैं, Oil इसने रिलीज़ कर दिया है, पानी बिल्कुल भी नहीं है।
अभी ये बनकर तैयार नहीं हुआ है, अभी हम इसमें एक्स्ट्रा फ्लेवर के लिए एक और चीज़ करेंगे, वरना वो चाहे तो स्टेप आप स्किप कर सकते हैं, बट यदि आप कर सकते हैं तो ज़रूर ट्राई करना। आप अभी भी इस भरते का टेक्सचर देखना बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में, और खाने में तो बना कर ज़रूर देखना। इस तरीके से इस जाली के ऊपर हम एक छोटा सा कोयला रखेंगे, ये रहेगा एक स्मोकी फ्लेवर देने के लिए। चाहे तो स्किप कर सकते हैं, नहीं तो ये नहीं है ना तो दालचीनी की स्टिक लेना छोटी सी। और यहाँ पर इसको हम ऑन कर देते हैं और इससे हम इस तरीके से बीच बीच में पलटते हुए अच्छे से कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये तो तैयार हो गया है, आप देखेंगे अच्छे से पक गया है। और इसे यहाँ से उठाते हैं और जो भरता है ना इसमें छोटी सी कटोरी रख देना और इसमें आप ये रख देना और इसके ऊपर डालना आप घी। तो आपको यहाँ पर इसके ऊपर दो से तीन बूंद जैसे घी डालोगे ना इस तरीके से धुआँ उठने लगेगा। तुरंत इसको बंद कर देना और दस सेकंड से ज़्यादा आप इसको बंद मत रखना। टेन सेकंड्स में आप इसको निकाल लेना और इस कटोरी को भी इसमें से आप निकाल लेना। इसका जो स्मोकी फ्लेवर होता है ना वो इस भरते में बहुत अच्छे से आ जाता है। अब ये हो गया है, हरा धनिया डाल देते हैं लास्ट में और मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ ये तैयार हो गया है हमारा baigan ka bharta. आप जैसे भी अपने घर पर बनाते हैं ना, आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करना, टेस्ट बहुत पसंद आएगा। मसाले आपके किचन के रेगुलर मसाले हैं, बट उसी मसाले को यूज़ करते हुए इस तरीके से बिल्कुल अलग बनता है। और देखने से ही पता चल रहा है कि इसमें कितना अच्छा मसालों का टेस्ट हुआ, एकदम बढ़िया टेक्सचर आया है, बढ़िया कलर आया है इसका। ज़रूर ट्राई कर लेना। सर्व कर लेते हैं। आप चाहें तो इसे रोटी के साथ में, पराठे के साथ में, चावल के साथ में खा सकते हैं। तो यहाँ पर ये तैयार हो गया है हमारा चटपटा मसालेदार एकदम नई तरीके का baigan ka bharta. आप इस recipe को अपने घर पर ज़रूर ट्राई करना, सभी को बहुत पसंद आएगी। और यदि आपको मेरी आज की recipe पसंद आए तो इसे लाइक करना मत भूलना। आप इसे अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और बनाने के बाद में कमेंट करके ज़रूर बताना recipe आपको कैसी लगी। और यदि आप चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Thank you.